Hello freinds, कैसे हैं? इस video में हम बात करेंगे अगर आपको corona के symptoms दिख रहे हैं, लक्षण दिख रहे हैं या आपको corona है तो उस समय आपको क्या करना चाहिए। जैसा हमें पता है अभी beds अवेलेबल नहीं है, oxygen नहीं मिल पा रही है, मेडिसिन नहीं मिल पा रही है, तो ऐसे में हमें क्या करना चाहिए अभी अगर हमें लक्षण दिख रहे हैं तो। बहुत सारे ऐसे वीडियोज़ आप इंटरनेट में भी देख रहे होंगे corona सेफ्टी के ऊपर, इसलिए आपसे एक पोस्ट डालकर मैंने पूछा हुआ था कि क्या corona सेफ्टी के लिए आप video देखना चाहते हैं, तो 84% लोगों ने वोट किया कि हाँ इसमें video बनानी चाहिए, तो इसीलिए आपके कहने पर ये video बना रहे हैं। इसके पहले एक video मैंने बनाई हुई है कि अगर corona हमें नहीं है तो हम कैसे उससे बच सकते हैं, वो video आप ज़रूर देख लें, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगा, वहाँ से आप उस video को ज़रूर देख लें। और जब हमें लक्षण दिख रहे हैं तो उसमें भी हम उसको यूज़ कर सकते हैं। तो इस video में हम बात करेंगे अगर symptoms दिख रहे हैं, corona है तो हमें क्या करना है। चलिए ज़्यादा टाइम लिए बिना शुरू करते हैं। मैं हूं Dr. Harishankar Soni और आप देख रहे हैं Easy Dentistry. समझते हैं, सबसे पहली बात आपको ignore नहीं करना है। अगर आपको कोई भी symptoms इस समय दिख रहे हैं corona के, जैसे पहले कुछ कम symptoms थे, गले में खराश होती थी, फीवर आता था, अब इसके और भी symptoms हैं, गले में खराश, फीवर आना, डायरिया अगर हो रहा है आपको, लूज मोशंस आपको हो रहे हैं, रैशेस दिख रहे हैं, आंखों में कुछ infection आपको दिख रहा है, कंजक्टिवाइटिस आपको हो रहा है, ऐसे कोई भी अगर आपको सिम्टम दिखते हैं तो आपको इसको ignore नहीं करना है। हो सकता है आपको कॉमन कोल्ड के भी लक्षण हो, corona ना हो, लेकिन उसको भी आपको इस समय में ignore नहीं करना है। तो जैसे ही कोई लक्षण आपको दिखते हैं तो सबसे पहले आपको ध्यान में रखना है कि आपको पैनिक नहीं होना है कि मुझे ये corona के लक्षण आ गए, corona हो गया, अब आगे क्या होगा, ठीक हो पाएंगे या नहीं। पैनिक आपको बिल्कुल नहीं होना है। माइल्ड केसेस में हॉस्पिटल जाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, ज़्यादातर केसेस में अगर कम है तो घर में ही ठीक हो जाएगा। उसी की हम बात कर रहे हैं कि कैसे आपको प्रोसीड करना है, क्योंकि beds अवेलेबल नहीं है अभी। तो पैनिक आपको बिल्कुल नहीं होना है। हमने पहले भी बात की हुई है कि आपके बिहेवियर का, आपके थॉट का आपकी हेल्थ में बहुत ज़्यादा असर पड़ता है, तो काम आपको रहना है। अब आगे हम समझते हैं। इसके बाद जैसे ही आपको लक्षण दिखते हैं या फैमिली में किसी को लक्षण दिखते हैं तो आपको आइसोलेट हो जाना है, क्वारंटीन हो जाना है। अगर आपके घर में एक अलग से ऐसा रूम है कि अलग हुआ जा सकता है तो बिल्कुल आप अलग हो जाएं, और अगर उसमें अटैच लेट बाथ है तो बहुत अच्छा है, बिल्कुल आप अलग हो जाएं। सिम्टम दिख रहे हैं तो भी, जैसे हमने बात की, हो सकता है कॉमन कोल्ड के भी लक्षण हो तो भी कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है अलग रहने में, आपको आइसोलेट हो जाना है तभी। और अगर सुविधा नहीं है कि हमारे घर में एक्स्ट्रा रूम नहीं है, नहीं हम कर पाते हैं, तो ट्राई करें कि जो घर के मेम्बर्स हैं उनको बाहर आप शिफ्ट कर पाएँ किसी रिलेटिव के यहाँ, और थोड़ा सा आप स्पेस रखें कि आप आइसोलेट हो जाए, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इसके लिए। अब आगे हम समझते हैं, कंटिन्यूस मॉनिटरिंग आपको करनी है। मॉनिटरिंग आपको करनी है फीवर की, और आपको करनी है oxygen लेवल की, पल्स ऑक्सीमीटर और इंफ्रारेड थर्मामीटर, ये सब हमने समझा हुआ है, ये आपके पास होना चाहिए। और कंटिन्यूस आपको हर तीन से चार घंटे में आपको मेज़र करना है और स्पेशली oxygen लेवल, जो oxygen लेवल है आपका कम नहीं होना चाहिए। अगर 92 से कम हो रहा है और कंटिन्यूस 92 से कम आपका रह रहा है, 90 के नीचे भी जा रहा है, तो आपको केयर रखनी है, आपको हॉस्पिटल में इन्फॉर्म करना है। और अभी हम होम ट्रीटमेंट की भी बात कर रहे हैं, कैसे करना है। होम ट्रीटमेंट का मतलब ये नहीं है कि आपको घर में इलाज करना है, आगे समझते हैं। तो सबसे पहले अभी हम ये बात कर रहे हैं कि मॉनिटरिंग आपको करते रहनी है, आपको आइसोलेट हो जाना है, मॉनिटरिंग आपको करते रहना है। नेक्स्ट, अगर आपको फीवर आ रहा है, बुखार आ रहा है, अब बुखार इसमें अलग अलग टाइप से आ सकता है कि हाई ग्रेड फीवर आपको आ रहा है, ज़्यादा बुखार आपको हो रहा है, या फिर बुखार आ रहा है फिर अपने आप ठीक हो जा रहा है खुद से, फिर आ जा रहा है, ऐसा बुखार भी हो सकता है। तो फीवर आपको आ रहा है तो पैरासीटामोल आप ले सकते हैं, हर छः घंटे में आप पैरासीटामोल ले सकते हैं अगर आपको ज़रूरत है तो। इसके बाद भी अगर फीवर नहीं उतर रहा है तो आइस स्पंजिंग करना है, जो ठंडे पानी की पट्टियाँ रखते हैं वो आपको रखना है। फीवर आपको कम करना है। फीवर होने से रेस्टलेसनेस होती है, वीकनेस भी फील करते हैं, तो हमें टेम्परेचर को कम करना है, बॉडी टेम्परेचर को कम करना है। इसके बाद टेस्टिंग आपको करानी है, जो एंटीजन टेस्ट है वो आप करा सकते हैं और R T P C R test भी आप करा सकते हैं, आपको कराना है। R T P C R test में हो सकता है तीन चार दिन का समय भी लग जाए अभी के सिचुएशन में, तो इन तीन चार दिनों में ऐसा नहीं है कि आपको कोई ट्रीटमेंट नहीं लेना है। जो हम बात कर रहे थे होम ट्रीटमेंट आपको लेना है। अब यहाँ पे एक बात आपको समझनी है कि होम ट्रीटमेंट का मतलब यहाँ पे ये नहीं है कि आप खुद से कोई मेडिसिन लें या जो होम केयर है उससे आप ठीक हो जाएं। आपको डॉक्टर से बात करनी है अगर आपको सिम्टम है तो आप किसी डॉक्टर से बात करें, चाहे फ़ोन में या किसी के थ्रू आप बात करें, वो आपको घर में ही आपको मेडिसिन देंगे। जो अलग-अलग मेडिसिन है जो आपको खुद से नहीं लेनी है, जैसे अलग-अलग मेडिसिन इसमें यूज़ होती है, एजिथ्रोमाइसिन है, डॉक्सीसाइक्लिन है, हाइड्रोकोर्टिसोन है, आइवरमेक्टिन है, और भी जो मेडिसिन है डॉक्टर आपको आपके रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग देंगे कि आपकी एज क्या है, कितनी आपको ज़रूरत है। खुद से आपको ये medicines नहीं लेनी है, तो डॉक्टर से कंसल्ट करें। और मॉनिटरिंग जो हम बात कर रहे हैं वो आप मॉनिटर करते रहें, डॉक्टर के संपर्क में रहेंगे, उनको बताते रहें। ज़्यादातर केसेस में oxygen लेवल भी कम नहीं होता है, कुछ symptoms रहते हैं तो आइसोलेट हो जाते हैं और होम ट्रीटमेंट आप डॉक्टर से लेते हैं तो आप ठीक हो जाते हैं। इसलिए हम मॉनिटरिंग की बार बार बात कर रहे हैं। अगर oxygen लेवल आपका कम होता जाता है तो डॉक्टर आपको सजेस्ट करेंगे oxygen सिलेंडर की अगर व्यवस्था हो सकती है घर में तो डॉक्टर कराएंगे और घर में ही आप oxygen स्टार्ट कर सकते हैं अगर बेड बाहर नहीं मिल रहा है तो। इसके बाद एक बात और आपको ध्यान में रखनी है, इतने से आप ठीक हो जाएंगे। जो डॉक्टर आपको ट्रीटमेंट दे रहे हैं, oxygen की ज़रूरत है अगर वो सजेस्ट कर रहे हैं तो ले रहे हैं, इससे आप ठीक हो जाएंगे। इसके बाद आपको ध्यान रखना है, जैसे अभी हमने बात की कि 92 से कंटिन्यू आपका अगर कम आ रहा है तो आप बात करें उन्हीं डॉक्टर से कि बेड की व्यवस्था करके रखें, अगर ज़रूरत पड़ती है इमरजेंसी में तो आपको शिफ्ट किया जा सके। इसके अलावा आपको एक बात ध्यान में रखनी है, अगर oxygen लेवल आपका कम हो रहा है तो प्रोनिंग पोजीशन आपको यूज़ करनी है। पेट के बल आपको लेट जाना है, नीचे आपको यहाँ पर पिलो लगाना है, तकिया आपको लगानी है और डीप ब्रीदिंग करनी है, गहरी सांसें लेनी है, इससे भी oxygen लेवल आपका बढ़ जाता है। तो ये छोटी-छोटी बातें आपको ध्यान में रखनी है।
होम ट्रीटमेंट लेना है। और इसके बाद आपको क्या करनी है, जो आपकी डाइट है वो प्रोटीन डाइट होगी। जैसे आप अभी आइसोलेट हैं तो बहुत ज़्यादा मिर्च मसाले का आपको नहीं खाना है, तेल वाली चीज़ें नहीं खानी है, प्रोटीन वाली डाइट आपको ज़्यादा खानी है। इसके बाद आपको ध्यान रखना है हाइड्रेट आपको रहना है, मतलब पानी आपको प्रॉपरली पीना है। गुनगुना पानी आप पी सकते हैं, तीन लीटर पानी कम से कम आपको पीना है। थोड़ी थोड़ी देर में पानी पीते रहिए, आपको हाइड्रेट रहना है। इसके बाद एक बात और आपको ध्यान में रखनी है, रेस्ट आपको ज़रूर करना है। और अब रेस्ट का मतलब यहाँ पर ऐसा नहीं है कि बिल्कुल आपको उठना ही नहीं है बेड से, आपको मूवमेंट्स करते रहनी है, आपके हाथ पैर की मूवमेंट्स करती रहनी है। थोड़ा सा चल लिए अपने बेड के पास, अपने रूम पे चल लिए, थोड़ा सा एक्सरसाइज कर लिए, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ी थोड़ी आपको करनी है। एकदम रेस्ट करना है, लेकिन ऐसा नहीं कि आप बिल्कुल लेटे रहें, कोई मूवमेंट ना करें, ये आपको ध्यान में रखना है। तो ये कुछ बातें जो आपको ध्यान में रखनी है। आपको सिम्टम दिख रहे हैं तो डॉक्टर के संपर्क में आपको रहना है और घर में ही आप ठीक हो सकते हैं अगर माइल्ड है। अगर आप फिर आपको डॉक्टर सजेस्ट करते हैं सीटी के लिए, अगर एचआरसीटी टेस्ट के लिए आपको सजेस्ट करते हैं तो आपको सीटी टेस्ट कराना है, जो लंग इन्फेक्शन के लिए होता है, कंप्यूटर टोमोग्राफी, वो आपको करानी है और उसके अकॉर्डिंग फिर वो आपको ट्रीटमेंट देंगे। तो पैनिक आपको नहीं होना है, माइल्ड केसेस में घर में ही आप ठीक हो सकते हैं। हाँ, मॉनिटरिंग आपको ज़रूर करते रहनी है। अगर कंटिन्यूस कम हो रहा है तो हमें आगे प्रोसीड करना है ताकि हम जल्दी ठीक हो पाएँ। चलिए इस video में इतना ही, होपफुली आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। शेयर ज़रूर करें इस video को ताकि सभी को जानकारी मिले और बिल्कुल पैनिक आपको नहीं होना है, कुछ समय की बात है, कंडीशन बेटर होंगी। सेफ रहें, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट video में एक और नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching.